So, Hello बच्चों, कैसो आप सब उमीद करता हूँ, सब ही ठीक होगे बच्चों, बहुत दिन बाद मैं वीडियो लेके आ रहा हूँ आपके सामने तो आज हमारा वीडियो इस बात पर है, कि लगबग बच्चों का लखनो विश्विद्याल है या इससे अप्लियेटेड कॉलेज में, अगर आप पढ़ते होगे तो आप यह नाम जरूर सुनते होगे, कि भाईया, हमारे रिजल्ट में ये अप्सेंट लिखके आ गया है ठीक है, चाहे मेरे थियोरी में आ गया, और चाहे मेरे एक्स्टर्नल में आ गया और बाद में ये ही रिजल्टे में आप्सेंट लिखके आता है, यूनिवर्सिटी कहती है बेटा अप्लिकेशन लेके आओ जरा, लड़का अप्लिकेशन जमा कर देता है फिर भी इनिवर्सिटी के लोग क्या करते होगे, उसे करेक्शन नहीं करते है रिजल्ट वैसे का वैसे पढ़ा रहता है, और एक लास्ट एक ऐसा समय आता है कि बच्चा एडमिशन के लिए दर-दर ठोकरे खाता है और उसको एडमिशन भी नहीं मिल पाता है, ना रिजल्ट सही होता है यूनिवर्सिटी ये दावा करती है कि आप अप्लिकेशन हमको दीजिये लाखे हम पंदरे दिन में सही करतेंगे लेकिन बच्चो आज इस पूरे चीजों का मतलब तोड़ मड़ो निकालूंगा कि अगर आपका सेमेश्टर एक्जाम में मालो यूनिवर्सिटी की गलती की वज़े से एफसेंट लिखके आ गया ठीक है और किसी भी पेपर में बैक आपका ठीक है तो आप क्या कर सकते हो अप्लिकेशन दे देते हो जब भी अप्लिकेशन देते हो तो यूनिवर्सिटी वाले केते हैं बेटा जाओ अप्लिकेशन ले लिया नाम आपका नोट किया हो गया तो हमने बहुत कोशिस किया कई बच्चों का और ऐसे ऐसे सिचुएशन हमने देख लिए एक बच्चे थी उसका सायद यही था मतलब समेस्टर एक्जाम में क्या हुआ था यूनिवर्सिटी ने एपसेंट कर दिया था दोनों पेपर में जब कि वो पेपर दी थी ठीक है फिर बाद में क्या हुआ जब 6 महीना बीत गया मतलब पहले तो उन्हें अप्लिकेशन दिलवाए तीन बार चार बार अप्लिकेशन देदो अप्लिकेशन देदो अप्लिकेशन देते देते वो ठक गई अब यूनिवर्सिटी वाले ये बोलते हैं कि एक काम करिए आप जाके सीधा back दे दीजिए ठीक है अगर पुराने वाले paper का है तो exempted दे दीजिए तो ये तो हो नहीं पाएगा भाईया हमने एक बार paper दिया था पास भी हो गये थे ठीक है पास भी थे उस subject में लेकिन फिर भी आपने हमको absent कर दिया है ठीक है अगर 30 days से कम हुआ है तो क्या करना है और 30 days से जादा हो गया मतलब 30 दिन से application दी है हुए जादा हो गया कोई नहीं सुन रहा आपका तो क्या करोगे देखो अगर 30 days के अंदर का मामला है जैसे मालो बी ए 4 semester का result आया उसमें कई बच्चों का अप्लिकेशन दे दियो सही नहीं हुआ तो क्या करोगे सबसे पहले यह application लिखोगे यहां से request for justification absent तो यहां पर हमने season लिखाया कि जैसे मालो आपका किसी भी subject में absent mark हो गया तो आप LEU update की website पर आओगे और वहां से यह application उठा लोगे पूरा यह मिल जाएगा आपको news corner से तीक है यह link क्या करोगे इसके साथ अपना result attach करोगे ले जाके university में जमा कर दोगे अगर आप किसी affiliated college के student हो तो आपको क्या करना अपने affiliated college वालों से sign कराना है मतलब अपने college के principal से sign कराना है और ले जाके application क्या करना university में जमा कर दो भाईया हमने ये काम एक महीना पहले कर लिया दो महीना पहले कर लिया लेकिन ये university वाले सुन नहीं रहे ठीक है नहीं सुनने है तो अब क्या करे अब उनको सुनाने का एक तरीका बता दे रहा हूँ आपके घर पे या आप कहीं भी किसी भी department से गौउर्मेंट के परसान हो चुके हो ठीक है और कहीं भी लग रहा है कि आपकी नहीं सुनी जा रही है तो यूपी गौउर्मेंट ने एक बहुत अच्छा काम किया है अच्छा काम क्या किया है यूपी गौउर्मेंट ने एक जन सुनमाई पोर्टल बनाई है ठीक है जन सुनमाई पोर्टल एक ऐसा पोर्टल है ठीक है उत्तर प्रदेश सामाधान अब इस पोर्टल को बनाया क्यों गया ठीक है अब यहाँ पे क्या होता है कि चाहे वो आपके यूनिवर्सीटी लेबल की सिकायत हो चाहे आपको किस पर वल सा सिकायत पंजीकरण मतलब किसी भी साइबर कैफ़े वाले भाईया के पास जाईएगा या इसका मुबाइल आप डाउनलोड कर लीजेगा यह आप से खुद से हो जाएगा शिकायत पंजीकरण वाले ऑप्षन में जाईएगा ओनलाइन शिकायत दर्ज कर दीजेगा आपका फोन नंबर मांगेगा एक OTP आएगा और पूछेगा कि आपका मामला किस डिपार्टमेंट से संबन्दित है उन चीजों को भरिएगा और डीटेल में मैटर लिखेगा फिर यह क्या करेगा यहां पे आप कंप्लेंड कर दोगे जैसे मानलो इस पोर्टल पे आपने तीन दिन बाद आपके युनिवर्शिटी से पूछेगा अच्छा यह बताइए इस बच्चे को आप सेंड इस बच्चे ने अप्लिकेशन दिया है आपके हां तीस दिन हो गया और अभी तक आप आपने इसको सही क्यों नहीं किया फिर यूनिवर्शिटी क्या करेगी एक तो आपको क्या करना है अगर आपका अपसेंट आया है तो आपको जन सुनवाई पोर्टल पे जाके कम्प्लेन करना है ठीक है तो आप इस पोर्टल पे जाके कम्प्लेन कर दो ठीक है तीस दिन से जादा हो गया नहीं कोई सुन रहा है तो सब कोई सुनेगा चाहा वो इसको ध्याने रख लेना, ठीक है, अप्लिकेशन लिख देना, पहले देना, मतलब फोस्ट क्या करना है, उन्वर्सीटी को बताना है, कि मेरा रिजल्ट सही कर दो, फिर जब कोई नहीं सुनता, तो आपको यहाँ पे जाना है, सिकायच दर्ज करना है, और अराम से घर पे बै किसंदियते, और बोले थे, कि सर सही कर दीजे, लेकिन आपने सही नहीं किया, इसलिए मैंने इस गवर्मेंट के पोर्टल पे जाके कंप्लेन कर दिया, ठीक है, तो अगर आपका रिजल्ट कभी-कभी हो, एक साल हो गया, डेर साल हो गया, कभी-कभी रिजल्ट हो, आप इस पोर्टल पे कंप्लेन करीए, और जानिए कइनवर्चिटी अब क्या वोल रही है, ठीक है, तो आप इस पोर्टल पे कंप्लेन कर दीजिए, ठीक है, अगर आप अपना साल बहाना चाहते हो, कि हां इन्वर्सिटी की गलती की वज़े से बैक लगी है तो ये चीज़े आप कर सकते हो यहां से इस पोर्टल से तो ध्यान रखिएगा और हां ध्यान रखो आपका सेमेश्टर एक्जाम दिसंबर में होने वाला है अब सेमेश्टर की भी तयारी आपको करनी है ठीक है ताकि कि यह नौवत यह दिन ना देखना पड़ है कि आपका फिर उसे बैक आजाए ठीक है तो इसके लिए आपको सिंपल साइक काम करना है गूगल प्लेई स्टोर से आपको लू अपडेट का मोबाईल एप अया यह काम कर सकते हो आप लू अपडेट मोबाईल आप डाउनलोड प्लेट करते हैं और इहां पर कॉर्से हसे साथ यह सन। serje क्ल्क कर देना या सारे हैंガ किसी भी क्लिक कर ले ना यहां मैं contact का कॉर्स ले लिया तो इन दोनों कोर्स में वीडियो क्लास आपको डِया जियान है यह शारी है प्रवाइड करते हैं, मॉडल पेपर प्रवाइड करते हैं, तो आप भी अपनी तयारी शुरू कर दीजिए समस्टर एक्जाम की, दिसंबर में आपका परिच्छा होने वाला है, और हाँ, रिजल्ट तो सही घर आई लीजिएगा, कम्प्लेंड करके, ठीक है, लेकिन समस्ट में अच्छे नंबर आने जाहिए, और तयारी जरूरू कर लिजिएगा, तैंग्यू समस्ट,